कारम बांध के बाद मद्देश के एक और बांध में पानी का रिसाव शुरू हो चुका है इस बांध के करीब पांच जगाहों से पानी का रिसाव हो रहा है इस बांध का नाम अर्दला है जो खंडवा जिले के आबना नदी पर बना हुआ है और रिसाव होने के मुख्य कारण ये है कि बांध ओवर्फ्लो हो गया है रिसाव की सूचना मिलते ही मौके पर जिला कलेक्टर पहुचे बारी बारिश से कच्चे मार्क पर कीचड होने से डैम तक 8 किलो मीटर का रास्ता अफसरों को ट्रैक्टर से तै करना पड़ा डैम के निचले हिस्से में लगभग साथ गाउ बसे हैं ऐसे में अगर रिसाव बढ़ता है तो गाउवालों के लिए ये बड़ी मुसीबत बन सकता है कि यह बड़ा बन सकता अभी नहीं बना लेकिन बन सकता है और दूसरी समस्से महलाओं की सबसे बड़ी के आई इसकुल के बच्चे इसकुल नहीं जा पाएं एसे कहीं बाहर नहीं जा पाएं क्योंकि रास्ता बंद पूरी तरह हो चुका है आप जो भी अधिकारी यहां पे आए इनों नहीं खुद ने देखा होगा निकल के हाथ पकड़के एक दूसरे का निकले हैं तो बच्चे कैसे निकल पाएंगे कल दुपहर के आसपासी जनकारी प्राप्त हुई कि कुछ ग्रामीड दुवारा WRD के जो चौकी दार है तो उनको सूचना दी गए कि तालाब के में कुछ सीपेज है कुछ इस्थानों पर तो उसके बास जब यी WRD दौरा तालाब की साइट पहुचकर उसके निरिक्षन कि तो पाया गया कि तालाब में Ftl से उपर पानी था और वहां पर जिस तालाब को जिस व्यक्ति को ठेके पर मचली पालन के लिए गया तो उसके द्वारा उसके बेस्ट विया की तरफ जालिया लगा दी ती जो डबल और ट्रिपल लेयर में थी जिसकी वज़े से पानी जो पानी का इस्तर था वो बढ़ गया और उस तब बढ़ हुए पानी की बज़े से उसमें दो तीन चार जगे से थोड़ा थोड़ा सीपेज हो रहा था तो डबलो आड़ी के दुआरा वहां पर पोँच कर उसको जाली को जैसे ही हटाया गया तो पानी जो वेस्ट वियर से ब पानी के लिए कुछ तातकाले टेंपरेरी काम किये गए आज उसको पर्मानेंट करके पूरी तरीके से कम कर देंगे चुकि कल पहली परात्मिक्ता थी कि जितना पानी है उसको तेजी से निकाल दिया जाए कोई खत्रे के संभावना नहीं नहीं बहुत छोटा टैंक है तीन और छोटा ही तालावे तीन एमसी है तो ऐसी कोई इसमें संभावना नहीं और आज शाम तक उसका जो भी रिपियर का काम है पूरी तरीके से कर लिया जाएगा और EWRDC के रिपोर्ट लेकर उसके फिर भी हमारी टीम लगातार उसके निगार रखे लिए पताया ना कल पानी वेस्ट वियर से बहुत तेजी सी निकल ला था तो जाने को पैदल भी जा सकते थे ऐसानी टेक्टर से थोड़ा ये रहता देखने के इस तर से ताकि स्पोर्ट पे देखा तो मेरे सामने तो पानी सीपे से नहीं हलका सा बहुत हलका सा था एक ओर जहां ग्रामी लगातार हो रहे रिसाओ से डरे हुए है तो वै कलेक्टर अनूप सिंग के दावो के अनुसार बाद में अब किसी भी प्रकार का रिसाओ नहीं हो रहा है पज़ाब के स्री टीवी के लिए खंडवा से निशात सितिकी की रिपोर्ट